Mahindra Bolero pickup two ton. जी हाँ, सुन के शौक जरूर लगा होगा, पर यह कहानी शुरू कहाँ से होती है अब हम वो समझते हैं। 26 सितंबर 2022 को हैदराबाद में टाटा मोटर्स ने योद्धा 2.0 2 टन सेगमेंट में लॉन्च कर दी और इंट्रा V50 को 1.5 टन सेगमेंट में लॉन्च कर दिया। अब दोनों जो सेगमेंट थे वो इंडियन मार्केट के लिए नहीं है, क्योंकि इससे पहले हमारे भारत में 1 टन, 1.1 टन, 1.2 टन, 1.3 टन, 1.7 टन और आखिरकार 1.8 टन तक गाड़ियां अवेलेबल थी। और दोस्तों जो बीच का सेगमेंट था 1.4, 1.5, 1.9, 2.0, इन सेगमेंट में गाड़ियां अब तक आई नहीं थी। जो पिकअप सेगमेंट में 1.7 टन का बेंचमार्क था वो अशोक लेलैंड बड़ा दोस्त आई फोर ने तोड़ दिया अपने 1.8 टन सेगमेंट में आके। पर बड़ा दोस्त आई फोर का भी बेंचमार्क टाटा वालों ने तोड़ दिया अपने योद्धा 2.0 लॉन्च करके।
हर बाप का एक बाप होता है। हाँ, और उसे हम दादाजी कहते हैं।
बट दोस्तों जब कभी टाटा मोटर्स कुछ लॉन्च करते तो महिंद्रा भी पीछे पीछे आ जाती है।
अकेले अकेले मजे नहीं लेने दूंगा, मुझे भी चाहिए।
और महिंद्रा का भी एक बड़ा होल्ड है पिकअप सेगमेंट मार्केट में, और इसी के चलते महिंद्रा की 2 टन सेगमेंट की जो पिकअप है उसकी टेस्टिंग शुरू हो चुकी है नासिक सिटी में। आज तारीख है 1 अक्टूबर और आज सुबह 10-11 बजे के आसपास मैंने इस गाड़ी को स्पॉट कर लिया नासिक त्र्यंबक हाईवे पे। और दोस्तों जो गाड़ी का फर्स्ट इंप्रेशन था वो बहुत जबरदस्त था, क्योंकि नॉर्मल मैक्स पिकअप तो मैंने बहुत देखी है तो वो कोई यूनिक चीज लगती नहीं है, बट ये जो गाड़ी थी ना ये ज़्यादा बड़ी थी, मतलब एक ऑर्डिनरी 1.7 पिकअप टन से भी ज़्यादा बड़ी। तो इसमें तीन चार चीज़ें जो हाईलाइट है वो आपको समझाता हूँ। सबसे पहली बात कि अगर आप इसके हिंजेस को देखोगे, मतलब जो इसका डाला है पीछे का, तो इसके जो साइड हिंजेस है उसको अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको 5 हिंजेस दिए गए हैं, मतलब यहाँ पर 5 कब्जे यहाँ पर दिए गए हैं। और दोनों कब्जों के बीच में अगर आप अंतर 2.5 फीट के आसपास अगर आप पकड़ ले तो भी इसमें 5 कब्जे लगे हुए हैं, यानी कि 4 का गैप है। तो 4 स्पेसिंग को अगर आप 2.5 से मल्टीप्लाई करते हो तो ये लगभग लगभग 10 फीट के आसपास इस गाड़ी के डाले की लंबाई हो सकती है। और दोस्तों दूसरी गाड़ी जो थी इसके बाद ही मैंने स्पॉट कर ली जिसमें 4 कब्जे लगे हुए थे और 2.5 को अगर हम 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तो भी 7.5 फीट या 8 फीट के आसपास इस गाड़ी की लंबाई हो सकती है। पहली गाड़ी जो थी वो 2 टन की थी और दूसरी गाड़ी जो थी वो 1.5 या 1.7 टन सेगमेंट में आ सकती है। पर एक बात तो है कि ये 2 टन बोलेरो अगर आ गई मार्केट में तो भाई साहब योद्धा 2.0 को बड़ा कंपटीशन मिलने वाला है, क्योंकि बोलेरो का जो मार्केट होल्ड है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। योद्धा का भी अच्छा खासा है, क्योंकि जो कस्टमर टाटा पे भरोसा रखते हैं वो ऑलमोस्ट योद्धा ही चूज करते हैं। खासकर 2 टन सेगमेंट की पिकअप को मैंने बहुत करीब से देखा, जिस सिग्नल पे मैं खड़ा था उसी सिग्नल के बाजू में वो खड़ी थी। और भाइयों इंटीरियर जो था एकदम एग्जैक्टली मैक्स पिकअप जैसा ही था। मैक्स पिकअप का जो डिजाइन है वो थोड़ा थोड़ा टी वी थ्री हंड्रेड से बहुत ज़्यादा मैच करता है। इसी गाड़ी को उन्होंने बोलेरो नियो में लॉन्च कर दिया, अब ये अभी पिकअप सेगमेंट में ला रहे हैं।
This is business.
और दोस्तों इंजन की बात कर ले तो महिंद्रा के पास उनका खानदान इंजन है M two D I C R, जो 2.5 लीटर सेगमेंट में आने वाला इंजन है। और इस गाड़ी में एड ब्लू बिल्कुल भी नहीं आने वाला, क्योंकि महिंद्रा जानती है अगर हम इस गाड़ी में एड ब्लू लेते हैं तो भाई साहब यहाँ पर टाटा योद्धा आगे निकल जाएगी, जिसकी वजह से महिंद्रा इसमें एड ब्लू नहीं लाएगा।
अब तक जो भी गाड़ियां मैंने टू टन सेगमेंट में स्पॉट की है उनमें आपको side under run protection system और rear under run protection system दिया जाता है, क्योंकि गाड़ी की हाइट थोड़ी ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से अगर कोई पीछे से इंपैक्ट आता है तो गाड़ी की सुरक्षा बनी रहे और पीछे का जो इंपैक्ट देने वाला है उसकी भी सुरक्षा बनी रहे, जिसकी वजह से उनमें साइड अंडर रन प्रोटेक्शन और rear under run protection system दिया जाता है।
मुझे क्यों तोड़ा?
This video is powered by Vahak app. Vahak app की मदद से आप अपने ट्रक, ट्रेलर, टैंकर और टिप्पर के लिए बड़ी आसानी से लोड बुक कर सकते हैं, वो भी जीरो परसेंट कमीशन पर। डिस्क्रिप्शन में दी लिंक पर जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं।
महिंद्रा की इस नई पिकअप में भी आपको यही फीचर दिए गए थे, जिसकी वजह से ये कंफर्म हो जाता है कि ये गाड़ी टू टन सेगमेंट में आने वाली है। अभी देखिए गाड़ी की टेस्टिंग चल रही है, जिसकी वजह से कीमत तो अवेलेबल नहीं है, पर टाटा मोटर्स ने योद्धा को नौ लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ बीस रुपये में लॉन्च कर दिया एक शोरूम प्राइसिंग में, और महिंद्रा को भी इसी प्राइसिंग में लाना पड़ेगा क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा टफ है। दस लाख के अंदर इतनी बड़ी गाड़ी को लॉन्च करना बहुत मुश्किल काम है। कंपनी ने बहुत ही एग्रेसिव प्राइसिंग रखी है। अगर महिंद्रा एंड महिंद्रा अगर इस बात को समझ के अपनी स्ट्रेटेजी बदलती है, काफ़ी यहाँ पर बड़ा गेम महिंद्रा खेलने वाली है। और सबसे बढ़िया बात की इस गाड़ी में आपको एयर कंडीशनर स्टैंडर्ड मिल सकता है, क्योंकि योद्धा में आपको एयर कंडीशनिंग सिस्टम स्टैंडर्ड मिलती है। अगर आप चाहे इसके बेस मॉडल को खरीदते हैं, अगर आप इसमें टॉप मॉडल खरीदते हैं, अगर महिंद्रा भी इस चीज़ को फॉलो करती है तो अपने बेस मॉडल से लेकर सभी मॉडल्स में ये एसी में आ सकती है। 1.5 टन सेगमेंट में और 2 टन सेगमेंट में दोनों कंपनियां उतर चुकी है और अब बड़ा युद्ध देखने को मिलने वाला है, क्योंकि इंट्रा वी फिफ्टी को डायरेक्ट कंपटीशन करने के लिए महिंद्रा बोलेरो 1.5 टन में आ सकती है और योद्धा 2.0 को कम्पीट करने के लिए बिग डैडी ऑफ पिकअप्स यानी कि बोलेरो पिकअप भी यहाँ पर आ सकता है। तो दोस्तों यही था mahindra pickup 2.0 के बारे में अपडेट। इसका जो ऑफिशियल नेम है वो क्या होगा ये पता नहीं, बट इसकी जो क्षमता है ये 2 टन में आएगी, इतना तो पक्का है। अगर आपको एक छोटा सा अपडेट अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।